क्रिकेट जिगर से जोड़ी हुए खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजे और साथ में लगे बेल आइकन को दबा दीचे लोकेश राहुल ने अच्छी करी लेकिन लोकेश राहुल के आउट होने के बाद भारतिय पारी डगमगाती हुई दिखाई दी दोस्तो इस मुकाबले के लिए भारतिय टीम में तीन बड़े बदलाव किये गए इस मुकाबले में संजू सैंसेन, नोदीप सैनी और वशिंगटन सुन्दर को टीम में चुना गया बतोर उपनर बलेबाजी करने आये संजू सैंसन इस मुकाबले में भी फैल दिखाई दिये लेकिन निचले करम में बलेबाजी करने आये मनिश पांडे ने भारतिय पारी को गिरने नहीं दिया दोस्तो मनिश पांडी ने इस मुकाबले में पच्चास रनों की सबसे महतपूर्ण अर्द सतक की पारी खेली वही उनका साथ देते हुए गेंदबाज सार्दो ठाकों ने भी 20 सरनों की गजब की पारी खेली मनिश पांडी की इस लाजबाज पारी की बदावलत भारती टीम ने इस मुकाबले में न्यूजिलेंड के आगे 165 रन का सम्मान जनक लक्षे रखा इस लक्ष का पिछा करने उतरी न्यूजिलेंडे सुरुआत से ही भारती गेंदबाज पर अपना सिकन जाक कसना शुरू कर दिया खास करके कॉलिन मुन्रो इस मुकाबले में गजब के फोर्म में दिखाई दिये मुन्रो को आउट करने में कोई भी भारती गेंदबाज सफल नहीं हो पा रहा था गौर करने वाली बात ये थी कि भारती टीम के सबसे बेस्ट गेंदबाज जस्पृत पुमरा भी मुन्रो के सामने फेल दिखाई दिये लेकिन पारी के बारह में उभर की चौती गेंद पर मुन्रो को शार्दुल ठाकूर और विराट कोली ने रन आउट कर दिया मुन्रो ने नियुजिलेंड के लिए इस मुकाबले में 45 गेंदों में 64 रनों की बेहतरीन पारी खेली वहीं उनके बाद बल्लेबाजी करने आये टॉम प्रूस को भी युजवेंदर चहल ने क्लीन बोल्ड कर दिया दोस्तो हम आपको बता दे कि इस मुकाबले से पहले खिले गए तीनों मुकाबले में भारती टीम ने नियुजिलेंड को करारी सीकस्त देकर इस T20 स्रिंखला को पहले ही अपने नाम कर लिया है लेकिन देखने वाली बात रहे रहने वाली है कि क्या भारती टीम पांच सुनने से नियुजिलेंड को नियुजिलेंड में हरा कर इतिहांस रचने में सफल रहेगी या नहीं तो दोस्तों आपको क्या लगता है क्या भारती टीम नियुजिलेंड को आने वाले पांच में मुकाबले में हराने में सफल रहेगी या नहीं आप अपनी राय नीचे कॉमेंट बॉक्स में चरूर बताएगा धन्यवाद